हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे Worksheet 61 की, जो कि फिफ्थ जनवरी के लिए जारी की गई Class 10 की Science सब्जेक्ट रिलेटेड worksheet है। बच्चे अपना नाम लिखेंगे, अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। बच्चों today we are going to study about magnetic effect of current and in this we are going to study about force on current carrying conductor in a magnetic field. तो चलिए बच्चों देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आज की worksheet में आपके लिए क्या खास और आज की worksheet आपको क्या बताना चाहती है। तो बच्चों सबसे पहले बात कर लेते हैं force on current carrying conductor in a magnetic field. तो होता क्या है बच्चों कि जब किसी इलेक्ट्रिक करंट जब फ्लो करता है कंडक्टर में से तो वो प्रोड्यूस करता है मैग्नेटिक फील्ड को। और जब मैग्नेट होता है, जब मैग्नेट अगर हम प्लेस करते हैं, so the field produce exact force on a magnet placed. तो होता क्या है बच्चों कि जो मैग्नेट हम प्लेस करते हैं कंडक्टर के पास में, तो वो उसमें क्या होता है, मैग्नेट कुछ फोर्स या फील्ड हमें महसूस होता है बच्चों, या क-, जो है क्या होता है कि फोर्स हमें महसूस होता है। फिर है the magnet must also exert an equal and opposite force on the current carrying conductor. ऐसा क्या होता है कि इक्वल और अपोजिट फोर्स वो मैग्नेट भी उस पर डालता है। अब experimentally it is observe that the direction of force is also reversed when the direction of current through the conductor reversed. यानी कि देखा गया है कि डायरेक्शन ऑफ फोर्स जो है वो रिवर्स हो जाती है जब करंट का कै-, जो कंडक्टर जो करंट को कैरी कर रहा है उसकी डायरेक्शन को रिवर्स कर दिया जाता है। अब change in direction of field also changes the direction of force acting on the current carrying rod, ये भी हो जाता है बच्चों। फिर ये क्या है, it shows that the direction of force on the conductor depends upon the direction of current and the direction of magnetic field. यानी कि फोर्स जो कंडक्टर पर होती है वो डिपेंड करती है डायरेक्शन ऑफ करंट और डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की बच्चों। अब एग्जाम्पल क्या दिया है कि device that uses current carrying conductor and magnetic field include electric motor, electric generator, loud speaker, microphone. ये वो डिवाइस हैं जो इस तरह की चीज़ों पे बेस होकर के चलते हैं बच्चों। अब बात करते हैं बच्चों किसकी, फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल की बच्चों। तो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल बेसिकली किस पे काम, किस पे क्या काम करता है, किसे जानने के लिए मदद करता है हमारी, current carrying on conductor in a magnetic field. इसके लिए हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल यूज करते हैं। नीचे आपको एक फिगर दी हुई है बच्चों, इसे दोनों को समझने के लिए दिया गया, किसे, यानी कि फ्लेमिंग के रूल को समझने के लिए दिया गया। अब ये क्या कह रहा है बच्चों, according to this rule stretch the thumb, forefinger and middle finger of your left hand such that they are mutually perpendicular to as shown in the figure. ऐसे आपको अपनी फिगर, फिंगर्स को स्ट्रेच करना है। ये थंब हो गया आपका, ये आपकी फिंगर होगी और ये मिडिल फिंगर होगी बच्चों। अब जब आप इस तरीके से स्ट्रेच करेंगे बच्चों इसे, ये कुछ कुछ ऐसी होगी मान लीजिए। तो आपको क्या देखने को मिलेगा बच्चों, तो फोर फिंगर और मिडिल फिंगर और लेफ्ट फिंगर जब आप स्ट्रेच कर लेंगे तो four finger direction of magnetic field दिखाएगी बच्चों, और मिडिल फिंगर क्या दिखाएगी बच्चों आपकी, मिडिल फिंगर क्या दिखाएगी आपकी, करंट, डायरेक्शन ऑफ करंट दिखाएगी बच्चों। और thumb will point the motion और the force acting on the conductor. यहाँ पे फोर्स आ गया, यहाँ पे करंट आ गया और ऊपर की साइड में मैग्नेटिक फील्ड आ गया बच्चों आपका, ठीक है। ये सारा का सारा आ गया। अब इसे इजीली रिमेंबर करने का तरीका क्या है बच्चों आपका, इजीली रिमेंबर करने का तरीका है कि याद रखें F father as force, M mother magnetic field and the child current to the thumb, fore finger and the middle finger बच्चों, ठीक है। ये छोटा सा आपका फिगर दिया हुआ, आप इसे देख सकते हैं। अब जरा क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन ही आपका state Fleming left hand rule. तो आपको करना क्या है बच्चों, ये पूरा का पूरा रूल और ये नीचे वाला जो फिगर है वो बनाना है इसमें आपको, ये आपका आंसर वन है बच्चों। फिर है if current is from east to west direction and the direction of magnetic field is from north to south, find the direction of force experience by the conductor बच्चों। तो force experience by the conductor कहाँ पे होगी बच्चों, इसके जस्ट अपोजिट होगी, ठीक है। फिर है question number three. Question number three क्या कह रहा है बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है बच्चों, An electron enters in a magnetic field at the right angle, so it as is shown the find the direction of force acting on it. तो ये along with the electron होगी बच्चों, ठीक है। तो बच्चों ये होगी आपकी worksheet कंप्लीट, और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.